नमस्कार, मैं हूँ गंगेश गुंजन और हमारे साथ हैं सीसीएल के चेयरमैन और सीएमडी गोपाल सिंह जी। हम समझने की कोशिश करेंगे इनसे कि ऐसे समय में जबकि कंपनीज पर प्रॉफिट का भी दबाव होता है, उनके मानवीय चेहरा दिखाने पर का भी एक दबाव होता है, उत्पादकता का अपना दबाव होता है, वो कैसे डील करते हैं और उनकी प्राथमिकता क्या है। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका News11 में।
धन्यवाद।
जब सीसीएल जैसी कंपनी कहीं काम करती है तो उस पर कई तरह के दबाव होते हैं। एक तो ये भी होता है कि ये प्रॉफिट में रहे, दूसरा जो कि किसी भी कंपनी का होता है, दूसरा ये होता है कि उसका ह्यूमन फेस भी ऐसा रहे कि लोग उसको पसंद करें। आप हालाँकि टेक्निकल फील्ड से जुड़े हुए हैं, लेकिन मैंने देखा है कि आप जो ह्यूमन फेस की तरफ ज़्यादा उसके वैल्यू को ज़्यादा समझते हैं। किस तरह से आप डील करते हैं इसको?
देखिए, मेरा जो सिद्धांत है, जो माँ बाप ने हमें सिखाया है, जो संस्कार मिला है, सबसे पहले हम मनुष्य हैं, उसके बाद हम कुछ भी इंजीनियर बने या सीएमडी बने, तो मानवता सर्वोपरि है। और यदि आप मानवीय मूल्यों का सही मायने में उसको आप तरजीह देते हैं, लोगों के साथ ध्यान देते हैं कि हाँ वो भी मनुष्य हैं हमारे जैसे, तो बाकी चीज़ें स्वतः हो जाती हैं। उत्पादन बढ़ जाता है, प्रॉफिट हो जाता है, उससे टीम बनती है। और मैं समझता हूँ कि सीसीएल एक अच्छा उदाहरण है अमंग पीएसयूज, क्योंकि इस महीने में, जबकि देखिए पिछले अगस्त की तुलना में इस महीने में सात परसेंट ज़्यादा बारिश है, हम्म, उसके बावजूद भी हमारा तीनों पैरामीटर्स में, कोयला में भी लगभग आठ परसेंट का ग्रोथ है, और ऑफटेक में लगभग सोलह परसेंट का ग्रोथ है, और ओवरबर्डन में चौदह परसेंट का ग्रोथ है, जो कि अपने आप में एक मिसाल है। और यह इस बात को प्रमाणित करता है कि आपके सभी स्टेक होल्डर्स यदि आपका सहयोग करें तो कुछ भी संभव है।
तो आपने उत्पादक उत्पादकता की बात कही कि वो सब कुछ बढ़ रहा है। फिर आ, जो क्षेत्र, जिस क्षेत्र में काम करने वाले लोग हैं, उनके लिए आप क्या किस तरह से काम करते हैं कि वो इंस्पायर्ड होते हैं आपके लिए काम करने पर? निश्चित रूप से वो इंस्पायर्ड होते हैं तभी ये प्रोडक्शन बढ़ता है।
देखिए, हमारी सबसे बड़ी प्राथमिकता है मानवता, मानवीय मूल्य। हम लोग उसमें विश्वास करते हैं और इसलिए जैसा कि आप भी जानते होंगे, आप कभी सुने होंगे कि हमारे सीसीएल की प्राथमिकता है गरीबों, ग्रामीणों और श्रमिकों का सर्वांगीण विकास। इसके लिए हम लोग कई कायाकल्प योजनाएँ चला रहे हैं, जिससे कि हमारे जो एम्प्लॉयज़ के बच्चे हैं, जो हमारे प्रोजेक्ट अफेक्टेड पर्सन्स हैं, जो हमारे स्टेक होल्डर्स हैं, जो भी हमारे सीसीएल कमांड जोन में रहते हैं, इसीलिए हम लोग सीसीएल बृहद परिवार बोलते हैं।
सीसीएल परिवार माने जो हमारे एम्प्लॉयज़ हैं, जो हमारे ऑफिसर्स, सुपरवाइजर्स हैं। लेकिन जब हम सीसीएल बृहद परिवार बोलते हैं तो उससे हम मीन करते हैं कि जो भी हमारे सीसीएल कमांड जोन में, जो भी हमारा धूल धक्कर खाता है, ब्लास्टिंग की आवाज़ सुनता है, किसी न किसी तरह परेशान होता है, चाहे वो पान की दुकान वाला हो, किराने की दुकान वाला हो, कोई पत्रकार बंधु हो, कोई गवर्नमेंट एजेंसीज हो, या जो भी इस कमांड जोन में रहता है, देखिए कहीं ना कहीं तो उनका योगदान है। उनके योगदान के बिना कंपनी नहीं चल सकती। तो इसलिए कंपनी का भी दायित्व बनता है कि कंपनी उनके बारे में भी सोचे, उनके बच्चों के भविष्य के बारे में सोचे। और एक बार जब कंपनी सोचना शुरू करती है, यदि आपकी सोच अच्छी है तो धरातल पर कार्य तो होते हैं। और इसी में देखिए हमारे प्रधानमंत्री जी की, माननीय नरेंद्र मोदी जी की, बड़े स्पष्ट शब्दों में उन्होंने एक पूरे राष्ट्र को दिशा दी है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। ये इतना बड़ा मूल मंत्र है कि यदि सब लोग इस मूल मंत्र में विश्वास करने लगे, सोचने लगे, तो आप देखिएगा पूरे राष्ट्र का, जैसा हमारे प्रधानमंत्री जी चाहते हैं, उस हिसाब से विकास होगा, सर्वांगीण विकास होगा देश के, विशेषकर जैसा कि मैंने कहा, जो भी हमारा पिछड़ा लोग है आर्थिक रूप से अदरवाइज, उन सबों का भी उत्थान होगा।
ये जो आ, कोयला का भंडार है हमारे पास या खनन का सामग्री का जितना भी भंडार है वो असीमित तो है नहीं। कितना आपको लगता है कि और एग्जॉस्ट कर सकते हैं इसमें?
नहीं, देखिए, हम लोगों को ऊपर वाले के प्रति शुक्रगुजार होना चाहिए कि उसने भारतवर्ष में कोयले का बहुत भंडार दिया है हमें। हमारे पास लगभग 319 बिलियन टन से ज़्यादा कोयले का भंडार बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में है। अब प्रश्न है कि इतना हमारे पास कोयला है, फिर भी हमारा देश को कोयला इंपोर्ट करना पड़ता है, जो कि अच्छा नहीं है, देश हित में नहीं है, क्योंकि उससे हमारा फॉरेन एक्सचेंज जाता है। अब आप सोचिए, लगभग हमारा देश 230-35 मिलियन टन कोयले का इंपोर्ट करता है, और चूंकि इंपोर्ट की क्वालिटी बहुत अच्छी होती है, ऐश परसेंटेज बहुत कम होता है, तो यदि उतना कोयला हम अपने देश में, माने उनका यदि 235 मिलियन टन है और हम जीसीवी के टर्म्स में लें, कैलोरीफिक वैल्यू के टर्म्स में लें, तो हमारे कोयला को लगभग उसका डबल, जो यदि उनका 235 मिलियन टन कोयले का जो जीसीवी है, हम जीसीवी इक्विवेलेंट में यदि कैलकुलेट करें तो हमें लगभग 500 मिलियन टन कोयले का उत्पादन करना होगा। यदि हम 500 मिलियन टन एक्स्ट्रा कोयला उत्पादन करते, यानी एक और कोल इंडिया, हमने पिछला साल लगभग 608 मिलियन टन प्रोडक्शन किया था, तो यदि 500 मिलियन टन जो इंपोर्ट हो रहा है यदि भारतवर्ष में हो जाता, तो आप सोचिए कि उतना तो एक फॉरेक्स बच जाता, लगभग इस पे एक लाख सत्तर हज़ार करोड़ वगैरह कुछ फॉरेक्स जाता है, जो कि ह्यूज है, बहुत बड़ा सम है। उतना यदि हमारे देश का फॉरेक्स बचता तो आप सोचिए कितने लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलती। अब ये कोल इंडिया से आप सोच सकते हैं कि ये जिस राज्य में भी हमारे कोल इंडिया है, हमारा सीसीएल है, आप सोच सकते हैं कि लोगों को कितने फ़ायदा होता है आर्थिक रूप से। एम्प्लॉयमेंट मिलता है लोगों को, किसी न किसी प्रत्यक्ष रूप से, परोक्ष रूप से लोगों को रोज़गार मिलता है। और जो स्टेट गवर्नमेंट को, जो सेंट्रल गवर्नमेंट को जो टैक्सेस के रूप में जाते हैं, वो तो मान लीजिए अलग से है, क्योंकि सरकारी कंपनी है, मेरा वो दायित्व बनता है। तो यदि उतना कोयले का हम प्रोडक्शन बढ़ा लें तो हमारे देश की रोजगारी, बेरोजगारी कहिए, युवाओं को रोज़गार मिलने की संभावनाएँ बहुत बढ़ जाएँगी। अब प्रश्न उठता है कि उतना बढ़ाया कैसे जाए? तो कोयला का उत्पादन बढ़ाने के लिए एक चीज़ है, एक तो हमारी क्वालिटी चूँकि उतनी अच्छी नहीं है, तो कुछ कोयला तो हमें इंपोर्ट करना पड़ेगा, चूँकि उनके आठ परसेंट सात परसेंट के कोयला करते हैं, और जो हमारे कोस्टल पावर प्लांट्स हैं उनके लिए वो कोयला कहीं ना कहीं सस्ता पड़ता है। तो ठीक है, जितना अनअवॉइडेबल है उतना इंपोर्ट हो, बाकी जो अवॉइडेबल है वो तो हम बढ़ाएँ। अब कोयला प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए देखिए सबसे आवश्यक है वही माननीय प्रधानमंत्री जी का मूल मंत्र, सबका साथ। जब तक सबका साथ नहीं होगा, आप कोयले की बात छोड़ दीजिए, किसी भी इंडस्ट्री का विकास नहीं हो सकता है। जो नौकरी करता है उसको क्या बोला जाता है, आप बताएँ हिंदी में, बोलिए क्या बोला जाता है?
<laughs> नौकरी जी।
नौकर कहा जाता है ना। बल्कि नौकर भी दो तरह के होते हैं। आप भी अपने घर में मान लीजिए खाना बनाने वाला रखे होंगे, वो भी आपका नौकर है, लेकिन वो तो उसका तो मालिक सिर्फ एक है, तनख्वाह आप देते हैं, तो वो सिर्फ आपको सलाम करने का उसका बनती है जिम्मेवारी। लेकिन हम तो पूरे भारतवर्ष की जनता के नौकर हैं।
उत्पादन बढ़ाने की बात कही, एक एक सवाल हमेशा उठता रहा है कोलफील्ड एरिया में कि जब भी खनन होता है या जब माइनिंग के वजह से प्रदूषण एक बड़ी समस्या बन जाती है, प्रदूषण को लेकर क्या स्ट्रेटजी है सीसीएल की?
देखिए, ये आपने बड़ा अहम प्रश्न पूछा, बहुत अच्छा प्रश्न है। अभी हम जो बात कर रहे थे कोयला उत्पादन की बात कर रहे थे। कोयला उत्पादन आवश्यक है क्योंकि आज के तारीख में देश में सबको बिजली चाहिए, और देश में जो बिजली पैदा हो रही है उसका अधिकांश हिस्सा कोयले से आता है, तो आवश्यक तो है। और बिजली नहीं रहेगी तो बच्चे बच्चे घर में नहीं पढ़ पाएँगे, फैक्ट्रियाँ नहीं चल पाएँगी, ट्रेन को चलने में असुविधा होगी, सारी चीजें होंगी। तो बिजली आवश्यक है। क्योंकि बिजली आवश्यक है इसलिए कोयले का उत्पादन आज की तारीख में आवश्यक है। कल मैं नहीं जानता हूँ कि रिन्यूएबल एनर्जी आ गया तो कोयला को स्वतः बंद होना पड़ेगा कोल इंडस्ट्री को, क्योंकि renewable energy environmental point of view से बहुत ही अच्छा है। और अब तो सस्ता भी होने लगा। स्टोरेज की समस्या जिस दिन सोलर पावर की समाधान हो जाएगा, आप देखिएगा सोलर एनर्जी कोयला एनर्जी से सस्ता हो जाएगा।
हम्म। हाँ।
और जिस दिन सस्ता हो गया फिर कोयला को कोई नहीं बोलेगा भैया कोयला का बिजली पैदा करो।
हम्म हम्म।
लेकिन जब तक रिन्यूएबल एनर्जी नहीं आ पाता है उस स्केल पे, तब तक तो कोयला उत्पादन करना होगा। चूंकि हम एक गरीब राष्ट्र हैं तो हमारे लिए आवश्यक है कि हम बिजली पैदा करें, मगर वो सस्ते दर पे हो, रिलायबल हो।
हम्म।
भाई आपको हाँ कि बिजली रहेगी, ऐसा नहीं कि पढ़ने बैठे लिफ्ट में बैठे बिजली चली गई तो आपको असुविधा होगी।
और बिल्कुल बिल्कुल।
तो हमारे गरीब देश, जिस जिस देश से हम लोग आते हैं, जहाँ भी, भी इतनी गरीबी है, तो हमारी प्राथमिकता तो ये है कि सस्ती और रिलायबल बिजली हमारे लोगों को मिले। और आज की तारीख में ये उद्देश्य कोयला बिजली से ही हो सकता है, इसलिए हमें कोयले का उत्पादन अभी तो करना होगा।
हम्म।
मगर कोयले का उत्पादन करके ऐसा हमें नहीं कर देना होगा कि एनवायरनमेंट हम पूरा बर्बाद कर दिए, ग्लोबल वार्मिंग इतना हो जाए कि टेम्परेचर 48-50 डिग्री हो जाए, पता चला कि मानवता के एग्जिस्टेंस पर ही क्वेश्चन मार्क हो गया।
जी।
वो भी तो दुर्भाग्य होगा।
जी।
वो हम लोग बोलते हैं ना एंटीबायोटिक्स, कोई आपको बीमारी होती है और एलोपैथी वाले जो एंटीबायोटिक्स देते हैं ना, तो एक रोग ठीक होता है उसका साइड इफेक्ट होता है, तो साइड इफेक्ट से लोग बड़ा डरते हैं।
साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा।
तो कोयला का प्रोडक्शन जरूरी है, लेकिन हमें साइड इफेक्ट पर भी ध्यान देना होगा। और ये जो एनवायरनमेंट बर्बाद होता है वो साइड इफेक्ट है, तो हमें उसे भी कंट्रोल करना होगा और वो कंट्रोल किया जा सकता है।
हम्म।
फिर वो माइंडसेट की बात है। अब देखिए हमारे पास सभी संसाधन हैं, जहाँ भी हमारी खदानें चलती हैं वहाँ वाटर टैंकर्स हैं कि डस्ट जनरेशन ना हो।
हम्म।
अब हमारा हर वाटर टैंकर यदि आठ घंटा हमारा जो ऑपरेटर भाई है और हमारे फीटर उसको इस तरह से रिपेयरिंग करें कि वो रिलायबल है, तो सारे हमारे वाटर टैंकर्स चलने लगे। अब तो हम लोग फिक्स्ड वाटर स्प्रिंकलर्स भी लगाने जा रहे हैं, मिस्ट स्प्रे लगाने जा रहे हैं, ताकि डस्ट पोल्यूशन को जितना मिनिमाइज किया जा सके करें।
हम्म। हम्म।
दूसरा हुआ वो ब्लास्टिंग वगैरह की वजह से भी आप जानते हैं बहुत ज़्यादा पोल्यूशन होता है, उसमें भी अब टेक्नोलॉजी आ गई।
जी।
अब हम कोयले में ब्लास्टिंग के बदले सरफेस माइनर लगाकर बिना ब्लास्टिंग का कोयले का उत्पादन कर सकते हैं, और वो हो रहा है। आपके यहाँ अशोका में हो रहा है, पिपरवार में हो रहा था, अम्रपाली में हो रहा है, और जितनी भी बड़ी खदानें हमारी होंगी वहाँ हम लोग सरफेस माइनर ही डिप्लॉय करेंगे।
हम्म।
तो एक उससे फायदा हुआ।
दूसरा अभी है हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का, हमारे राष्ट्र का सबसे बड़ी आज की तारीख में प्राथमिकता है हंड्रेड डेज प्रोग्राम। उसके तहत हमें दो टास्क मिले हैं कोल इंडस्ट्री को, इसी को एनवायरनमेंट को कंट्रोल करने के लिए, उसके डैमेज को कंट्रोल करने। एक तो कि हम वॉशरीज बनाने जा रहे हैं, दूसरा क्या है कि जो हमारा ट्रक से कोयला माइंस से और साइडिंग्स वगैरह में जाता है, तो वो देखिएगा सबसे बड़ा न्यूसेंस है। एक तो एक्सीडेंट्स होते हैं, दूसरा वो कोयला जो गिरता होता है आप जानते हैं, उसके चलते जो डस्ट जनरेशन होता है उससे सब परेशान रहते हैं सारे गाँव में। तो उसको कैसे कंट्रोल किया जाए, तो उसमें भी प्रोग्राम बन रहा है कि जहाँ बेल्ट कन्वेयर से आप ले जा सकते हैं कोयला, वो बेल्ट कन्वेयर से ले जाइए, ताकि रोड ट्रांसपोर्टेशन आपका मिनिमम हो, डस्ट जनरेशन मिनिमम हो, लोगों के स्वास्थ्य को कम नुकसान हो। तीसरा देखिए, जहाँ भी कोयला मिलता है, सौभाग्य दुर्भाग्य जो बोल लीजिए, ऐसा जगह पर मिलता है जहाँ की फॉरेस्ट रहता है, बहुत डेवलपमेंट नहीं रहता है। कोयला खदाने वहाँ वो है ना, जहाँ न पहुँचे कभी वहाँ नहीं, जहाँ न पहुँचे रवि वहाँ पहुँचे कभी। तो कोल इंडिया वाले भी, कोल माइंस वाले भी ऐसी जगह पहुँचते हैं जहाँ की कोई इंफ्रास्ट्रक्चर शायद नहीं होता है। जब पहले खदानें खुलती हैं तब देखिएगा वहाँ रोड बनता है, बिजली आती है और विकास के सारे जो है ना आयाम, सभी चीज़ें वहाँ आती हैं धीरे धीरे। तो ये अच्छा भी है एक तरह से कहिए कि उस जगह का विकास होता है, लेकिन इसके दुष्परिणाम भी हैं कि इतना सुंदर जंगल होता है, उन पेड़ों को काट कर हमें खदान खोलनी पड़ती है। इसलिए हमारा ये भी दायित्व बनता है कि हम जितने पेड़ काटें, जितने ट्रीज, कम से कम उसका डबल लगाएं। तो इसमें हमें इस बात की खुशी हो रही है कि जैसे हमारे सीसीएल का आंकड़ा लीजिएगा कोल इंडस्ट्री का, तो आंकड़े बताते हैं कि हम एक पेड़ यदि काटते हैं एक एकड़ का, एक एकड़ का यदि हम फॉरेस्ट डैमेज करते हैं तो लगभग 2.4 एकड़ पर हम ट्रीज लगाते हैं। प्रधानमंत्री जी की भी आपने देखा होगा, वो पेरिस में उन्होंने कहा था कि हमें पोल्यूशन लेवल घटाना है आने वाले दिन। तो जब हमारे प्रधानमंत्री जी का ही ये वचन है, उनकी प्राथमिकता है, तो स्वाभाविक रूप से हम लोगों की जिम्मेवारी बनती है। तो इस दिशा में बहुत पहल हो रही है। आप हमारे मुख्यमंत्री को भी देखते होंगे, अभी आ, उनका फोटो आया था ना बीच में, प्लांटेशन उन्होंने मास स्केल में शुरू करा है। हम लोग भी इस साल प्लांटेशन मास स्केल में कर रहे हैं। अभी आपने देखा होगा हमारे बगल की बस्ती हतमा, तो हम लोग वहाँ गए थे उस दिन, ये जो विश्व आदिवासी दिवस था, जाकर हम लोगों ने प्लांटेशन किया, एक पहाड़ी थी, प्लस गांव वाले बड़े उत्साह के साथ आए और जितने पौधे सीसीएल ने वहाँ जमा किया था सब ले गए कि अपने अपने घरों में हम लगाएंगे। तो ये बड़ी अच्छी पहल है।
आप एक और अच्छी पहल कर रहे हैं, स्पोर्ट्स को प्रमोट करने के लिए कुछ कोशिश कर रहे हैं।
आ, ये, ये बहुत बड़ी पहल है। इसके लिए सबसे पहले तो मैं धन्यवाद देना चाहूँगा अपने मुख्यमंत्री माननीय रघुवर दास जी को और हमारे then कोयला मंत्री थे माननीय पीयूष गोयल जी। आप जानते हैं यहाँ एशियन गेम्स हुआ था रांची में, तो वो इंफ्रास्ट्रक्चर स्टेट गवर्नमेंट ने बनाई थी, बहुत अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर, स्पोर्ट्स एकेडमी नेशनल, हाँ नेशनल गेम्स जो हुए थे खेलगांव में, यहाँ उटवार। तो हमें पंद्रह में माननीय मुख्यमंत्री जी और हमारे then माननीय कोयला मंत्री श्री पीयूष गोयल जी ने जिम्मेवारी दी कि भाई सीसीएल इसको रन करे। तो शुरू में तो हमें बहुत घबराहट हुई कि हम तो कोयला <laughs> वाले हैं भाई, स्पोर्ट्स कैसे चलाएँगे, लेकिन चूंकि आप लोगों का विश्वास था तो उन्होंने जिम्मेवारी दी और मैं सीसीएल टीम को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा। स्टेट गवर्नमेंट के जो लोग इससे जुटे हुए हैं, हमारे स्पोर्ट्स सेक्रेटरी हुए, उनकी पूरी टीम, इन सब लोगों को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा कि सम्मिलित प्रयास से, देखिए ये स्पोर्ट्स एकेडमी ये एक यूनिक एक्सपेरिमेंट है एंड मैं समझता हूँ ये वन ऑफ इट्स काइंड है पूरे देश में। देखिए हम बच्चों को 2024 ओलंपिक्स के लिए तैयार कर रहे हैं कि वहाँ हमारे बच्चों को गोल्ड मेडल्स मिले, लेकिन अभी तो हम 2019 में बैठे हुए हैं और हमारी बेटी को फ्लोरेंस बरला अभी हाल ही में कजाकिस्तान में एक यूरो एशिया, यूरोपिया, यूरोप और एशिया का मीट हुआ था और वहां हमारी बच्ची दो गोल्ड मेडल ले आई। तो कहाँ हम 24 की तैयारी कर रहे हैं और 19 में हमारे बच्चे गोल्ड मेडल ला रहे हैं। अभी हम यदि उनका मेडल्स टैली यदि हमें ठीक से याद है तो हमें लगता है नेशनल और स्टेट लेवल पर 300 से ज़्यादा मेडल्स हमारी स्पोर्ट्स एकेडमी वाले बच्चों को मिला है। और आज की तारीख में जो बच्चे जो इनकी टाइमिंग आ रही है, ऊपर वाला मेहरबान रहे, आशीर्वाद देते रहे, तो हमारे बच्चों को 2024 में बेशक मेडल्स लाएंगे और उसकी वजह से हमारे झारखंड जो है ना पूरे विश्व के नक्शे पर आपको दिखेगा। तो ये हमारे बच्चों में प्रतिभा है। और ये बच्चे कौन हैं? देखिए जो हम लोग इनको लाते हैं, जो एंट्रेंस करते हैं, वो पूरा ओपन कंपटीशन है, वहाँ कोई रिजर्वेशन भी नहीं है। ये भी एक बड़ा अच्छा एक्सपेरिमेंट है, लेकिन उसमें हम लोग पूरा पारदर्शिता और बिल्कुल जो फेयर बोलते हैं ना, जितना जैसे हम वीडियोग्राफी कराते हैं और हम लोग पूरा प्रयास रहता है कि उसमें कहीं भी एक इंच भी इधर उधर बाएं दाएं न हो। रिजल्ट ये है कि लगभग चौरानवे पंचानवे प्रतिशत बच्चे वहाँ जो है वो शेड्यूल्ड ट्राइब, शेड्यूल्ड कास्ट और ओबीसी के बच्चे।
और उनको चूँकि सुविधा मिली, वो हमें लगता है कि हमारे बच्चे हैं।
हम्म।
हमें तो बच्चे भी छोटे छोटे हैं, जब आते हैं पहले दिन तो किसी के पास शर्ट नहीं होता है तो किसी के पास इतने हम्बल फैमिली से आते हैं बच्चे।
हम्म हम्म।
और एक महीने में जो उनका बॉडी लैंग्वेज चेंज होता है, ये इस बात का प्रमाण है कि हर बच्चों में कितनी प्रतिभा होती है। और आज स्पोर्ट्स में तो वो अच्छा कर ही रहे हैं, चूँकि वो फोकस है।
हम्म
एकेडमिक्स में इतना अच्छा कर रहे हैं, कई क्लास के टॉपर्स हो जाते हैं ये बच्चे हमारे। पेंटिंग में इतने अच्छे हैं, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज में इतने अच्छे हैं। जब ड्रामा वगैरह करते हैं, उनका डांस करते हैं, तो आप बच्चों को देखते बनेगा। इतनी प्रतिभा है बच्चों में। इसी से हम लोगों ने एक कायाकल्प पब्लिक स्कूल खोला है, यहीं कांके रोड में सीसीएल की जमीन थी तो वो हम लोगों ने खोला है।
हम्म। अच्छा।
उसमें वो सुबह हमारी बस जाती है, रांची के जितने भिखारी हैं ना, वो सब जगन्नाथ मंदिर में रहते हैं, आप जानते हैं एचईसी वाला।
हम्म हम्म। हाँ हाँ।
तो वहाँ बस जाती है, वहाँ से सुबह सुबह बच्चों को लेकर के आती है। यहाँ कायाकल्प पब्लिक स्कूल हम लोग चला रहे हैं, जिसमें मोस्टली वही बच्चे हैं जो जिनको भिक्षा मांगना पड़ता है या मांगते थे।
हम्म हम्म।
इन बच्चों को एक साल जो हम लोगों ने शिक्षा दी है और उनका जाकर बॉडी लैंग्वेज देखिएगा, मैं दावे के साथ कहता हूँ कि ये बच्चे कल की तारीख में सब इंजीनियर, डॉक्टर, आईएएस, आईपीएस बने। इतनी प्रतिभा है। तो ये सब कुछ उदाहरण है। फील्ड में हम लोग कई जगह चला रहे हैं, ITI centre, skill development centre, कई जगह हम लोगों ने अभी शुरू किया।
हम्म
जैसे यहाँ कुछ बच्चों को हमने अडॉप्ट किया है। एक हम लोग ग्रामीण फुटबॉल टूर्नामेंट अभी चल रहा है, उसमें हमारी लगभग 230 से ज़्यादा टीमें सीसीएल कमांड जोन में जो भी गांव वाले कर्मचारी के बच्चे हैं सब मिला जुला कर वो सवा सौ, सवा दो सौ से ज़्यादा टीम है, वो अभी चल रहा है।
हम्म। अच्छा। हाँ हाँ। बढ़िया बढ़िया।
तो उस हिसाब से सब बच्चे हमसे जुड़े हैं। उसमें भी हमारा ये अंततः सोच है कि ये ग्रामीण फुटबॉल टूर्नामेंट के माध्यम से बच्चों को पहचाना जाए, उनको जाना जाए कि बच्चे कौन-कौन हैं, क्या हैं।
हम्म।
फिर अंततः हमें उन्हें किस तरह से उनको शिक्षा मिल रही है, कैसे उनका स्वास्थ्य अच्छा रहे। और अंततः तो देखिए ऊपर वाले ने पेट बना दिया, भूख तो लगती है।
जी।
तो सबसे महत्वपूर्ण है रोजगार, चाहे वो मान लीजिए सरकारी कंपनी में हो, प्राइवेट कंपनी में हो, या स्वरोजगार हमारे बच्चे कर लें।
जी। हम्म।
अभी तो आप देखिएगा हमारे केंद्र सरकार की, राज्य सरकार की कितनी सारी स्कीम्स चल रही हैं।
हम्म।
तो अभी तो के तारीख में बच्चा यदि कोई अनएम्प्लॉयड है तो ये हम सब लोगों के लिए एक सोचनीय विषय है। कुंडा में साहब ये फैसिलिटी खोली जा सकती है।
हम्म।
तो आज भी हमने सुबह में टीम से अपना मीटिंग किया था और लड़कों को टास्क दिया है कि भाई इसको करो। तो स्पोर्ट्स के प्रति लोगों का जो रुझान है ये बहुत ही सकारात्मक है, क्योंकि बच्चों को आप स्पोर्ट्स में जब मोटिवेट करेंगे, वो पार्टिसिपेट करेंगे, देखेंगे स्पोर्ट्समैन, एक तो स्पोर्ट्समैन स्पिरिट बड़ा फेमस है।
हाँ।
बच्चा जब स्पोर्ट्समैन होगा ना, जब उसकी पैशन होगी, तो वो देखिएगा बच्चा का स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा, शिक्षा में बहुत अच्छा करेगा, और शिक्षा में अच्छा करेंगे तो उनको रोजगार मिलेगा, भटकाव कम हो जाता है, गलत आदतें तो नहीं लगेंगी, हाँ, तो उससे उनको रोजगार मिलने में भी सुविधा होगी।
भटकाव बहुत कम हो जाता है। गलत हाँ बिल्कुल।
इसलिए हम लोगों के लिए भी बड़ा आवश्यक है कि हम लोग जितना स्पोर्ट्स को प्रमोट कर सकें करना चाहिए।
हम्म।
और चूंकि अब सफलता मिलने लगी है स्पोर्ट्स एकेडमी के माध्यम से, तो हम लोगों का हौसला और बढ़ा है।
जी। हम अब इस पर एक बृहद चर्चा करेंगे सिर्फ स्पोर्ट्स सेगमेंट पे कभी आपसे कि किस तरह से बेहतर कोच आने चाहिए, आप किस तरह से मैनेज करेंगे, चूँकि आपने भी कहा कि स्पोर्ट्स आपके लिए एक अलग सेगमेंट है, वो, वो जो जनरल काम है सीसीएल का, उस पर भी हम चर्चा करेंगे।
देखिए, स्पोर्ट्स की आपने बात की, अब हमारे प्रधानमंत्री जो जी द्वारा जो चल रहा है खेलो इंडिया,
जी।
यही सोच होगी, यही सोच है, उसको हमें जितना प्रमोट करना है। और आपने स्वतंत्रता दिवस की बात की, मैं समझता हूं हम भारतवासियों के लिए ये सबसे बड़ा त्यौहार है, सबसे बड़ा पर्व है। तो इस मौके पर सबसे पहले तो मैं अपने पूर्वजों को, शहीद पूर्वजों को शत शत नमन करना चाहूँगा, उन्हें श्रद्धांजलि मैं अर्पित करता हूं। उनकी सोच थी, उन्होंने एक अपने लिए दिशा तय की कि हम भारतवर्ष को स्वतंत्र कराएं ताकि हमारे आने वाली जनरेशन, आगे आने वाली पीढ़ियां स्वतंत्र भारत के नागरिक बन सकें, उनका सर्वांगीण विकास हो सके। हम भारतीयों का कर्तव्य बनता है कि हम उनके स्वप्न को साकार करें। इस दिशा में हमारे राष्ट्र में बहुत कुछ काम हुआ है, लेकिन अभी भी बहुत कुछ काम होने बाकी है। अभी भी हमारे यहाँ काफ़ी लोग, लगभग 30% लोग बीपीएल से नीचे, गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करते हैं। लगभग मैं समझता हूँ कि निरक्षरता भी लगभग 25-26% है। तो हमें हर स्वतंत्रता दिवस पर यह मौका मिलता है कि अभी तक क्या हुआ, आगे हमें क्या करना है, इसकी योजना पर चर्चा की जाए। मैं इस महान दिवस के अवसर पर पूरे अपने समस्त भारतवासियों को, झारखंड वासियों को, अपने कोयलांचल के हमारे जो भी मित्र हैं, जो भी साथी हैं, सम्मानित महिलाएं हैं, सभी स्टेक होल्डर्स हैं, उन सब लोगों को बहुत बहुत बधाई देता हूं और साथ ही साथ ऊपर वाले से प्रार्थना भी करता हूं कि वो हमें इतनी शक्ति दे, हमें इतना आशीर्वाद दे कि जो स्वप्न हमारे पूर्वजों ने देखा था उसको हम साकार करें और भारतवर्ष को एक बहुत ही मजबूत विकसित राष्ट्र बनाएं ताकि उनका स्वप्न साकार हो। हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी की जो सोच है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, इस सोच को के प्रति आगे बढ़ते हुए इस राष्ट्र को हम विकसित करें। बहुत बहुत धन्यवाद।
तो आप थे गोपाल सिंह जी, हम समझने की कोशिश कर रहे थे कि क्या कुछ सकारात्मक हो रहा है सीसीएल में। फिलहाल इजाजत दें, नमस्कार।